नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका संविधान के आर्टिकल सीरीज में, जहां पर आज हम बात करेंगे सहकारी सोसाइटी का। आज का हमारा आखिरी का आर्टिकल है 243 या ना। इसके बाद से हम लोग भाग नंबर 10 में इंटर कर जाएंगे। आखिरी आर्टिकल क्या कहता है? विद्यमान विधियों का जारी रहना, यानी कि जो नियम अभी वर्तमान में मौजूद हैं ये आगे भी लागू रहेंगे। नियम का मतलब क्या है? सत्तानवे में संविधान संशोधन के द्वारा साल 2011 में जो चीजें शामिल की गई वो आगे कंटिन्यू रहेंगी, उन्हें बीच में खत्म नहीं किया जाएगा। इतनी बात यहाँ पे कही गई। आइएगा पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। इस भाग में किसी बात के होते हुए भी संविधान का सत्तानवेवां संविधान संशोधन 2011 के प्रारंभ से ठीक पूर्व किसी राज्य में प्रबद्ध सहकारी सोसाइटी से संबंधित किसी विधि का कोई उपबंध अगर पहले से है जो इस भाग के उपबंध से असंगत है, उसे अक्षम विधि या विधानमंडल या अन्य सक्षम प्राधिकारी द्वारा संशोधित या निरसित किया जाने तक ऐसे प्रारंभ से एक वर्ष के पश्चात तक सेम पहले वाला नियम लागू रहेगा। कुल मिला के बस इतनी सी बात है कि देखो, सहकारी सोसाइटी तो हमने 2011 में संवैधानिक तरीके से बनाई, लेकिन हमारे देश में सहकारी सोसाइटी आज से बहुत दिन पहले से है, कई सौ साल पहले से बनी आ रही है और आज़ादी के बाद भी सहकारी सोसाइटी बनाई गई। तो बस अब जब नया संविधान संशोधन किया गया तो वहां पर इतनी बात जोड़ दी गई कि भाई जो सहकारी समिति पहले से बनी हुई है अगर उसका टाइम पूरा होने वाला है तो ठीक है, लेकिन एक साल तक हम उसे मौका देंगे, एक साल तक वो अपने तरीके से चलेगी, लेकिन एक साल के बाद फिर वो इसी संविधान संशोधन के तहत जो नए नियम है इन नियमों के तहत ही काम करेगी। अगर किसी समिति का कार्यकाल छः महीने में पूरा होने वाला तो छः महीने तक पूरा कर लीजिए, आठ महीने तक पूरे होने वाला पूरा कर लीजिए, लेकिन अगर आपका कार्यकाल दो साल के बाद पूरा होगा तो आपको केवल एक साल का मौका मिलेगा, दो साल का मौका नहीं मिलेगा। इतनी सी बात संविधान के भाग नंबर नौ बी के आर्टिकल नंबर 243 या ना में कही गई है। चलेगा, शुक्रिया, thank you so much, tata bye bye, take care.